नमस्कार दोस्तों, कैसी हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है गिफ्ट। माँ जी, मेरी हर चीज मुझ तक पहुंचने से पहले जीजी तक पहुंच जाती है। यही मेरे लिए हमेशा आपका सरप्राइज गिफ्ट रहता है। जब लाती है तो मुझे ये कहकर दिखाती है कि ये लो तुम्हारे लिए लाई हूँ, और अपने पास छुपाकर रख लेती हैं। मैं इंतजार ही करती रह जाती हूँ कि वो चीज़ आप मुझे कब दोगी पहनने के लिए। खैर वो आपकी चीज़, आप जो चाहे करे, जिससे दे, लेकिन इस बार तो आपने हद ही कर दी। नेहा ने पूछा, जरा सी चीज़ नहीं थी वो, मेरे मायके का हार था, आपने मुझसे बिना पूछे ही उठाकर जीजी को दे दिया। अरे पहनने के लिए लिया है, कोई हमेशा के लिए नहीं लिया है जो तुम इतना नखरा दिखा रही हो। पहनने के लिए लेना है तो कम से कम एक बार तो मुझसे पूछ लिया होता। आखिर मेरे मायके से मिले गहने थे, वैसे भी यहाँ का एक भी गहना आपने मुझे पहनने को नहीं दिया। जब भी देती है मायके से मिले गहने पहनने को देती है। अगर मेरे पिता ने मुझे गहने ना दिए होते तो आप तो मुझे कभी गहने पहनने को भी नहीं देती। मैं हमेशा गहनों के नाम पर नंगी बुच्ची रहती। ऐसा क्या दे दिया तुम्हारे पिता ने जो तुम इतना उछल रही हो? एक हल्का सा सेट दिया है, उस पर तुम इतना इतरा रही हो। हमने तो अपनी बेटी को इतना भारी सेट और हाथ के कंगन दिए, दामाद जी को भी भारी सी अंगूठी और गले की चैन दी। जिस समय दामाद जी को अंगूठी चैन पहनाई और बेटी हमारे गहने पहनकर विदा हुई तो सबकी आंखें चौंधिया गई थी। हर कोई तारीफ कर रहा था, तुम्हारे पिता ने तो गहनों के नाम पर ये हल्का पतला सेट पकड़ा दिया है। हाथ के कंगन और दामाद को चैन तो उन्होंने दी ही नहीं। माँ, आप जो अपने गहने का इतना गुणगान कर रही है ना, वो अपने बेटी को दिए हैं, बहू को नहीं। बहू को तो आपने एक नाक की कील भी नहीं दी, वो भी ये कहकर हमारे यहाँ नाक की कील और बिछिए हमेशा मायके के पहने जाते हैं। ये कहकर आपने पल्ला झाड़ लिया। कम से कम जो बेटी के लिए लाई सबको दिखाया तो उससे दिया भी वही, लेकिन बहू को तो हमेशा धोखे में ही रखा। ये तुम्हारे लिए लाए हैं कहकर हमेशा धोखे में रखा। दुनिया को दिखाने के लिए गहने उड़ाए गए, लौटकर कभी उनकी शक्ल भी नहीं देखी मैंने तो। खैर कभी उन गहनों के लेकर आपसे पूछताछ भी नहीं की, लेकिन आप ही अपनी तरफ से सुनाती रहती थी। वो तो ऐसे ही चढ़ा दिए थे, लेकिन हम बेटी के लिए लिए थे। चार दिन बाद उसका विवाह करना है। वो गहने हमारे हैं, जिसे चाहे दे। तुम ये मत समझना कि तुम्हें चढ़ा दिए थे वो तुम्हारे हो गए। तुम इस धोखे में मत रहना। कभी देखने पहनने को भी नहीं दिए, ऊपर से पूरी ढसक से सुनाती भी रहती थी। मैं तो कहती हूँ, जब देने नहीं तो फालतू का दिखावा क्यों करना। मेरे पिता को जो देना था वो उन्होंने दुनिया के सामने दिया, ये नहीं कि दुनिया के सामने कुछ और अंदर की कहानी कुछ और। मुझे आपके गहने चाहिए भी नहीं, आप उन्हें अपने पास ही रखिए या बेटी को दीजिए, लेकिन मेरे मायके के गहनों पर आंखें मत गड़ाए। मेरे पिता ने अपनी मेहनत की गाड़ी कमाई से खरीद कर दिए हैं। आपको बहुत बहुत बधाइयाँ। जिनके पास बेटी को देने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन बहू को देने के लिए कुछ भी नहीं है। नेहा अपनी बात कहकर चुप हो गई। सबके घरों में घर के बड़े ही गहनों का रख रखाव करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि बहू को कभी पहनने को ही ना दिया जाता। एक समय था जब तुम इस घर में ब्याह करके आई थी, तुम्हें तो मायके से कुछ भी नहीं मिला था। जब माँ तुम्हें कुछ पहनने को नहीं देती तो तुम कैसे कुम्हला जाती थी, क्योंकि तुम्हें गहनों की बहुत शौक था, जिसे देखते हुए हमने धीरे धीरे करके तुम्हें इतने सारे गहने बनवा कर दिए हैं। तुम भले ही अपने गहने मत दो, लेकिन जो उसके लिए गहने खरीदे थे वो तो उसे दे दिया करो पहनने के लिए। बेटी के लिए इतना बड़ा दिल, बहू के लिए जरा सी भी जगह नहीं है। जब तुम बहू को अपनी किसी चीज में हिस्सा नहीं दोगी तो वो कल किस हक से तुम उससे सेवा करवाओगी। उसका दिल तो तुम्हारी इन तुच्छ हरकतों से फट चुका होगा। मालती जी के पति राकेश जी पत्नी को समझाते हुए बोले। अब मालती जी को कहने के लिए कुछ भी नहीं बचा था। उन्होंने बहू से माफी मांगी और उसके गहने उसे वापस दे दिए थे। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को जरूर अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दोस्तों, हरि बोल।